Everyone, welcome to Vidyashri Acedemy. Organisation की सीरीज़ में आज हम पढ़ने वाले हैं Asian Development Bank ADB. ADB की स्थापना कब हुई? 19 दिसंबर 1966 में ADB की स्थापना हुई। इसका मुख्यालय मनीला, फिलीपींस की राजधानी मनी, मनीला में स्थित है। इसके अध्यक्ष कौन है? तो यहाँ पर याद रखना है कि ADB का जो भी हेड बनेगा वह एक जापानीज व्यक्ति ही बनेगा, ये नियम है। तो वर्तमान में इसके अध्यक्ष कौन है? मात्सुगु आसाकावा, मात्सुगु आसाकावा। और इसकी स्थापना 1966 में हुई थी। 2019 के पहले इसके जो सदस्य देश थे वो 67 थे, लेकिन वर्तमान में अभी 2019 में अड़सठवां देश जुड़ा है इसमें, न्यू। इसका नाम भी याद रखना है, ये आपसे पूछ सकता है कि अड़सठ अड़सठवां देश कौन सा है जो ADB का सदस्य बना है, तो उसका नाम है न्यू। तो वर्तमान में सदस्य राष्ट्र ADB के कितने हैं? 68, 68 ADB के सदस्य राष्ट्र हैं। अब ADB को बनाने का क्या पर्पस था, इसका उद्देश्य क्या है? तो ADB में जो 68 सदस्य हैं उसमें लगभग 19 सदस्य जो हैं वो एशिया पैसिफिक कंट्रीज़ के हैं और बाकी अदर हैं। तो इसका उद्देश्य है एशिया प्रशांत क्षेत्र में आर्थिक विकास तथा सहयोग में तेजी तेजी लाने के लिए वित्तीय संस्थान के रूप में कार्य करना। इजी लैंग्वेज में समझा जाए तो जो भी इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए सहायता लगेगी वो ADB प्रदान करता है। कैसे प्रदान करता है? तो ये तकनीकी सहायता के रूप में कर सकता है, ऋण प्रदान करता है, ग्रांट देता है और इक्विटी निवेश करके ये मदद कर सकता है। यह एक बहुपक्षीय वित्तीय संस्था है। बहुपक्षीय वित्तीय संस्था का मतलब क्या होता है? जो मल्टी सेक्टोरल लोन प्रोवाइड करती है। इस प्रकार की ये फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है। ये विश्व बैंक के मॉडल पर आधारित है। That means जैसे विश्व बैंक अपने सदस्य राष्ट्रों को विभिन्न परियोजनाओं के लिए ऋण देता है, सहायता प्रदान करता है, उसी तरीके से जो ADB है, Asian Development Bank है, वो भी विभिन्न प्रकार के सदस्य देशों को मदद प्रदान करता है। एशिया प्रशांत क्षेत्र में गरीबी उन्मूलन इसका एक बहुत ही महत्वपूर्ण उद्देश्य है। सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल में गरीबी उन्मूलन कौन से नंबर का लक्ष्य है, आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए। जो मध्यम आय वाले देश हैं, जो मध्यम आय वाले देश हैं उनके लिए हार्ड लोन प्रोवाइड करता है और जो गरीब देश हैं उनके लिए ADB सॉफ्ट लोन प्रोवाइड करता है। अब हमें यहाँ पर समझना है कि हार्ड लोन क्या होते हैं और सॉफ्ट लोन क्या होते हैं। हार्ड लोन का मतलब होता है कि आपको आपके देश की जो करेंसी है जिसमें आपने लोन दिया है, आपको उसी करेंसी में वो लोन वापस करना है। लेकिन सॉफ्ट लोन में ऐसी कोई बाइंडिंग नहीं है कि आपको उसी देश की करेंसी में लोन वापस करना है, आप अपने देश की करेंसी में भी लोन को वापस कर सकते हैं। और जो हार्ड लोन होते हैं उनमें जो जो कर्ज के लिए जो जिस जिस रेट पर कर्ज दिया जाता है वो अधिक होता है, जबकि सॉफ्ट लोन में आपको जो ब्याज की दरें होती हैं वो बहुत ही कम या नगण्य होती हैं।
इसके अतिरिक्त यहाँ पर हमें थोड़ा सा समझना है कि ADB जो है वो बहुत सारा कर्ज अलग अलग देशों को देता है बहुत सारी परियोजनाओं के लिए। फॉर एग्जाम्पल 2021 में भारत को 4.6 अरब डॉलर ADB ने दिया। अब ये काफ़ी बड़ा अमाउंट है, जिसमें केवल 1.3 अरब डॉलर जो था वो कोरोना महामारी के लिए था। इसके अतिरिक्त जैसे मध्य प्रदेश गवर्नमेंट के लिए 2021 में बहुत सारा लोन 270 मिलियन डॉलर जो था वो ग्रामीण सेवा के लिए दिया गया 270 मिलियन डॉलर ग्रामीण सेवा के लिए दिया गया और इसके अतिरिक्त 200 375 375 मिलियन डॉलर दिया गया था, वो सिंचाई के लिए दिया गया था। तो ये कुछ करंट से रिलेटेड पॉइंट्स है, आपके मेंस के आंसर को बहुत अच्छा बना सकते हैं, आपको एक एक्स्ट्रा नंबर दिला सकते हैं। क्योंकि ADB की स्थापना कभी उसका उद्देश्य क्या है ये तो सभी लिखेंगे, लेकिन आप अपने आंसर में क्या अलग पुट करते हैं वो आपके लिए एक पॉजिटिव इम्पैक्ट डाल सकता है। तो आपको कुछ छोटे छोटे ये पॉइंट्स याद करने हैं। इसमें पांच बड़े शेयर धारक देश हैं, जिसमें सबसे पहले है Japan, USA, China, India, Australia. अब ADB कुछ रिपोर्ट पब्लिश करता है, जैसे एशियन डेवलपमेंट आउटलुक रिपोर्ट। इसको पब्लिश कौन करता है? तो ADB करता है। Asian development outlook report ADB publish करता है, जिसमें ये विकास दर के लिए, अर्थव्यवस्था की विकास दर के लिए अनुमान लगाता है। तो 2022 के लिए विकास दर जो ADB ने बताई वो 7.5 परसेंट की वृद्धि दर बताई, और जो 2023 के लिए है तो वो 8 परसेंट की ग्रोथ रेट से भारत उन्नति करेगा, ऐसा ADB ने सोचा है। तो ये ADB के बारे में मुख्य जानकारी थी। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Please like, subscribe and comments. जो भी आपकी क्यूरीज हैं आप कमेंट बॉक्स में लिखकर बता सकते हैं, कोई सजेशन है तो आप वो भी बता सकते हैं। और हाँ, अभी तक मैंने जितने भी वीडियोस अपलोड करे हैं उनका पीडीएफ मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, तो आप वीडियो सुनने के बाद एक बार पीडीएफ से भी रिवाइज़ कर सकते हैं। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।